हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस करा था मैप्स पे। किस पे? मैप्स पे। और आज भी हम लोग इसी पे कंटिन्यू रहेंगे। तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने किस किस टॉपिक पे डिस्कस करा था उसको एक बार देख लेते हैं। लास्ट में हम लोग डिस्कस किए थे मैप्स पे, यूजेस ऑफ मैप्स पे, globe and map, types of maps, ये सब सारे टॉपिक हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। एंड आज हम लोग करेंगे एलिमेंट्स ऑफ रीडिंग मैप्स पे, यानी कि जो मैप रीडिंग करने के लिए हम लोग को क्या-क्या एलिमेंट्स चाहिए होता है उसके बारे में। फिर कंपास रोज, सिंबल्स, कलर्स और प्लांट्स, ठीक है, ये सब के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं एलिमेंट्स ऑफ रीडिंग मैप्स, यानी कि जो मैप रीडिंग करने के क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं। Map reading is an easy and interesting exercise. The following elements help us in reading maps, यानी कि मैप जो रीडिंग करने का तरीका है वो बहुत इजी और इंटरेस्टिंग है, है ना। मैप जो रीडिंग करने का तरीका है वो बहुत इजी और इंटरेस्टिंग है। उसको हम लोग नीचे लिखे हुए हैं, जैसे कि क्या-क्या होता है elements, compass rose, symbols, colours और स्केल। ये सारे तरीके क्या होता है मैप रीडिंग करने के लिए, ठीक है। ये सारे चीज़ों से हम लोग मैप को रीड करते हैं, यानी कि पढ़ते हैं कि कैसे हम लोग को कौन सा डायरेक्शन पता करना है, तो उससे हम लोग कंपास रोज से पता करते हैं ना। सिंबल से कि हम लोग का मैप में कौन-कौन सा सिंबल्स का मतलब क्या-क्या होता है, वो सारी चीज़ें हम लोग सिंबल से बात करते हैं, यानी कि सिंबल से पता चलता है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानते हैं। रीडिंग मैप्स के क्या-क्या तरीके हैं, देखिए इसमें दिया हुआ है। पहले है स्केल बार, स्केल से हम लोग को पता चलता है, है ना। कंपास रोज से, बाउंड्रीज लाइन, सिटी बाउंड्रीज लाइन से, है ना, बाउंड्री लाइन से भी तो पता चलता है हम लोग को। फिर सिटीज़ से, फिर की, कैपिटल्स, ठीक है, ये सब चीज़ों से हम लोग को क्या पता चलता है, मैप रीडिंग करने का तरीका है ना। अब बात करते हैं कंपास रोज। कंपास रोज क्या होता है? कंपास रोज क्या होता है? Most maps are drawn with north located at their top. क्या होता है मैप में जो जितने भी मैप्स रहते हैं उसमें क्या बना हुआ रहता है, जो हम लोग का मैप रहता है उसमें टॉप पे क्या लिखा हुआ रहता है, नॉर्थ लिखा हुआ रहता है ना। जितने भी बने हुए मैप है उसमें सबसे ऊपर क्या लिखा हुआ रहता है, उसमें रहता है north. Sometimes directions may be shown using a compass rose. हम लोग क्या करते हैं, कुछ टाइम पे हम लोग कंपास रोज का भी यूज़ करते हैं डायरेक्ट डायरेक्शन को क्या करने के लिए? पता करने के लिए, डायरेक्शन पता करने के लिए, ठीक है। फिर क्या करते हैं हम लोग? <clears throat> A compass rose shows the four cardinal direction. हम लोग को कंपास रोज क्या करता है? फोर कार्डिनल डायरेक्शन शोज करता है। कौन कौन सा? फर्स्ट में नॉर्थ, टॉप में रहता है नॉर्थ, बॉटम में रहता है साउथ, लेफ्ट साइड रहता है west and right side east, ठीक है। टॉप में क्या रहता है? नॉर्थ रहता है, बॉटम में साउथ, लेफ्ट में वेस्ट और राइट में ईस्ट, ठीक है। ये मैप में भी रहता है ड्रॉ और कंपास रोज में भी सेम रहता है, यानी कि टॉप में क्या रहता है? नॉर्थ रहता है और बॉटम में क्या रहता है? साउथ रहता है और लेफ्ट साइड वेस्ट रहता है एंड राइट साइड ईस्ट रहता है, ठीक है। और क्या रहता है इसमें? इसमें तो पहले कार्डिनल डायरेक्शन दिखाता है और फिर क्या दिखाता है? इंटरमीडिएट डायरेक्शन भी दिखाता है। क्या दिखाता है? Intermediate direction. Intermediate direction means जैसे कि नॉर्थ और वेस्ट के बीच में क्या है उसको शो करता है, ठीक है। जैसे कौन कौन से? नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। नॉर्थ और ईस्ट के बीच में कौन सा एक लाइन गया हुआ है? नॉर्थ ईस्ट का, ठीक है। South east, south west and north south, ठीक है। ये सारे डायरेक्शन हम लोग को, ये सारे डायरेक्शन को क्या बोलते हैं हम लोग? इंटरमीडिएट डायरेक्शन, ठीक है। देखिए जो हमारा कंपास होता है ना वो बिल्कुल वॉच की तरह दिखता है ना। जो हमारा कंपास होता है वो कैसा कैसा दिखता है? बिल्कुल वॉच की तरह दिखता है। अब बात करते हैं symbols. Symbols are use to represent real object of the world on map. जो हम लोग का सिंबल्स है वो हम लोग के मैप में रियल ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करता है, है ना। जो हमारा सिंबल्स है मैप में वो सब चीज़ें हम लोग को मैप में रियल चीज़ को शो करता है। क्या? Symbols. Without symbols there would be no map, यानी कि अगर सिंबल्स नहीं रहेंगे तो मैप भी नहीं बनाया जा सकता है। क्यों? क्योंकि हम लोग को पता ही नहीं चलेगा कि क्या चीज़ें, मीन्स कि कौन सा चीज़ है, और बिल्कुल जैसे हम लोग ड्राइंग करते हैं वैसे रहेगा, उसमें कोई सिंबल्स ही नहीं रहेगा कि कौन कंट्री है, कौन रिवर है एंड कौन बिल्डिंग है, ये सब तो हम लोग को पता ही नहीं चलेगा। अगर हम लोग के पास सिंबल्स नहीं रहेगा तो हम लोग को पता ही नहीं चलेगा कि कौन रिवर है, है ना, कौन फॉरेस्ट है। तो हम लोग कैसे पढ़ पाएंगे मैप को, कैसे पता कर पाएंगे कि हम लोग का कहाँ पे रिवर है और कहाँ पे फॉरेस्ट है, ठीक है। इसीलिए हम लोग को सिंबल्स क्या रिप्रेजेंट करता है, हम लोग को सिंबल्स ये रिप्रेजेंट करता है कि उसमें जो चीज़ जो जो चीज़ें रहती हैं उसको रियल हम लोग को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है।
Hello students, maps last video में हम लोगों ने मैप्स पे डिस्कस करा था एंड आज भी हम लोग इसी पे कंटिन्यू रहेंगे, ठीक है। तो आइए जानते हैं हम लोगों ने लास्ट वीडियो में क्या क्या डिस्कस किया था। हम लोगों ने क्या था, मैप यानी मैप का मीनिंग, यूजेज ऑफ मैप्स यानी कि मैप के क्या क्या यूजेज हैं, फिर ग्लोब एंड मैप्स, ठीक है, ग्लोब एंड मैप्स पे भी डिस्कस कर रहे थे हम लोग लास्ट वीडियो में, और टाइप्स ऑफ मैप्स, ये चार टॉपिक पे हम लोगों ने लास्ट वीडियो में डिस्कस करा था। And today we will discuss elements of reading maps. किस पर डिस्कस करेंगे? एलिमेंट्स ऑफ रीडिंग मैप्स पे, ठीक है। इसके क्या क्या एलिमेंट्स हैं उस पर डिस्कस करेंगे, फिर कंपास रोज, फिर सिम्बॉल्स, फिर कलर्स एंड प्लांट्स। इस पे हम लोग कलर्स एंड प्लांट्स पे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं elements of reading maps. Maps reading in in an easy and interesting exercise. हम लोग का मैप रीडिंग क्या करना, मैप रीडिंग करना में बहुत इजी एंड इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज है, यानी कि बहुत इजी रहता है और इंटरेस्टिंग भी रहता है मैप को रीड करना, ठीक है। The following elements help us in reading maps. जो ये फोर एलिमेंट्स हैं ये हम लोग को हेल्प करते हैं मैप को रीडिंग करने में। और वो कौन कौन से हैं four elements? Compass rose, symbols, colours and scale. ये फोर एलिमेंट्स क्या करते हैं? ये फोर एलिमेंट्स हम लोग को मैप को रीड करने के लिए हेल्प करते हैं। ये फोर एलिमेंट्स क्या करते हैं? ये फोर एलिमेंट्स हम लोग को मैप रीड करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। क्या क्या और हेल्प करता है, जैसे कि यहाँ पे और दिया हुआ है रीडिंग मैप का क्या क्या सिम्बॉल्स हैं एंड कैसे हम लोग मैप को रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे है टाइटल से, है ना, फिर कीज से, फिर कैपिटल से, फिर इधर स्केल बार से, कंपास रोज से, बाउंड्री लाइन से और सिटीज़ से। ये सबसे हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मैप में क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कंपास रोज पे। किस पे बात करेंगे? कंपास रोज की वो क्या है। अब जैसे हम लोग मैप होता है वो तो फ्लैट होता है, है ना। मैप कैसा रहता है? फ्लैट रहता है। एंड उसमें क्या था कि जो मैप में हम लोग का डायरेक्शन चेक करने के लिए था जो भी, वो हम लोग का टॉप में था, है ना। और टॉप में क्या था? नॉर्थ था। और बॉटम में क्या था? साउथ था, ठीक है। And left side west and right side east, ठीक है। Sometime direction may be shown using a compass rose. हम लोग कुछ टाइम पे क्या करते हैं कि हम लोग डायरेक्शन चेक करने के लिए कंपास रोज का भी यूज़ करते हैं। इससे क्या क्या हो सकता है? इससे हम लोग कार्डिनल डायरेक्शन चेक कर सकते हैं, जैसे कि east, west, north and south, है ना। ये सब क्या है? हम लोग के कार्डिनल डायरेक्शन होते हैं, ठीक है। ये हम लोग कंपास से चेक कर सकते हैं। जैसे कि ये है एक कंपास, ठीक है। टॉप पे क्या है? नॉर्थ है। बॉटम पे क्या है? साउथ है। And left side west and right side east, ठीक है। और क्या कर सकते हैं हम लोग कंपास रोज से? और कर सकते हैं इंटरमीडिएट डायरेक्शन भी, जैसे कि एक डायरेक्शन, एक डायरेक्शन के और दूसरे डायरेक्शन के बीच में जो डायरेक्शन बनता है उसको बोलते हैं इंटरमीडिएट डायरेक्शन, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे है नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट, ये क्या हो गया? Intermediate direction. South east, south east क्या हो गया? इंटरमीडिएट डायरेक्शन।
फिर साउथ वेस्ट, ये क्या हो गया? इंटरमीडिएट डायरेक्शन। फिर नॉर्थ वेस्ट, ये क्या हो गया? इंटरमीडिएट डायरेक्शन, ठीक है। जो हमारा कंपास होता है ना, वो बिल्कुल क्लॉक की तरह होता है ना। जो कंपास होता है वो कैसा होता है? क्लॉक की तरह, यानी घड़ी की तरह होता है, ठीक है।
अब बात करेंगे हम लोग सिम्बॉल्स पे। किस पे? सिम्बॉल्स की। सिम्बॉल्स क्या होता है? Symbols are used to represent real object of the world on map, यानी कि जो सिम्बॉल होता है वो हमारे वर्ल्ड का रियल ऑब्जेक्ट शो करता है, वर्ल्ड का, है ना। हम लोग का सिम्बॉल क्या होता है? रियल ऑब्जेक्ट शो करता है। Without symbols there are, there would be no maps. अगर सिम्बॉल्स नहीं रहेगा तो मैप भी नहीं रहेगा, क्योंकि मैप को हम लोग कैसे रीड करते हैं? सिम्बॉल से। अगर सिम्बॉल नहीं रहेगा तो हम लोग को पता ही नहीं चलेगा कि कौन सा जगह एंड कौन सा रिवर एंड कौन सा सिटी कहाँ पे है, क्योंकि सारों, इन सारे चीज़ों के लिए क्या बना हुआ है, इसके लिए सारे सिम्बॉल्स बने हुए हैं, ठीक है। और फिर क्या होता है इसमें? To enable a person to read a map correctly. इसको कोई भी, अगर हम लोग के पास सिम्बल्स नहीं रहेंगे तो कोई भी जो पर्सन है वो अनेबल हो जाएगा रीड करने के लिए कोई भी मैप को, क्योंकि उसके पास कोई सिम्बल्स ही नहीं है तो कैसे उसको पता चलेगा कि कौन सा मैप में कौन सा जगह कहाँ पे है, ठीक है। A map legend provide key keys to all symbols on the map.
लीजेंड क्या करता है? मैप लीजेंड क्या करता है? प्रोवाइड करता है हम लोग को सिंबल्स मैप रीड करने के लिए। इट लाइक अ डिक्शनरी, ठीक है। ये, ये किसकी तरह रहता है? ये डिक्शनरी की तरह रहता है। Which let you know the meaning of each symbols. ये क्या करता है? ये हम लोग को बताता है हर सिंबल्स का मतलब। कौन? मैप, सॉरी सिंबल्स कौन बताता है? सिंबल्स, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ सिंबल्स हैं, जैसे some common symbols with their meaning are given below. यहाँ पे कुछ सिंबल्स एंड उसके मीनिंग दिया हुआ है, जैसे बाउंड्री, बाउंड्री का क्या सिंबल्स रहता है? प्लस, फिर लाइन, फिर प्लस। इसका कौन सा बाउंड्री? नेशनल बाउंड्री का। नेशनल बाउंड्री में क्या रहता है? प्लस रहता है, लाइन रहता है, फिर प्लस रहता है, ठीक है। और फिर स्टेट बाउंड्री में कैसे रहता है? फिर पहले थोड़ा सा लाइन रहता है, फिर, अम, एक्स एक्स रहता है, फिर लाइन रहता है, फिर एक्स ट्रिपल एक्स, फिर लाइन, यानी कि ये कट कट रहता है, लाइन रहता है, कट कट रहता है, लाइन रहता है, कट कट रहता है, फिर लाइन रहता है। ये स्टेट बाउंड्री में, ठीक है। और डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री में क्या रहता है? लाइन रहता है, गैप रहता है, लाइन रहता है, गैप रहता है, ठीक है। ये क्या है, किसका है? ये है डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री का। अब बात करते हैं road and rail, rail road, है ना, रोड का और रेल रोड का। प्राइमरी हाईवे देख लीजिए कैसा रहता है प्राइमरी हाईवे। मेटर्न रोड, ठीक है, मेटर्न रोड, फिर improved road single track, unimproved road single track, ये कैसा रहता है? ये इस टाइप में रहता है। फिर standard gauge railway,
Standard gauge railway multiple track, narrow gauge railway single track, ठीक है। फिर हम लोग बात करते हैं वाटर बॉडीज़। अब मैप पे तो वाटर बॉडीज़ भी रहते हैं, तो उसका भी तो हम लोग को आइडिया होना चाहिए कि उसका क्या सिंबल्स हैं, है ना। Water bodies should be shown in blue. जो हम लोग का वाटर बॉडीज़ रहता है वो किस कलर में दिखता है? वो दिखता है ब्लू कलर में। रिवर, रिवर का लाइन रहता है ब्लू कलर का, ठीक है। डैम, डैम कैसा रहता है? पानी पानी और फिर बीच में एक रेड कलर का। फिर लैक, लैक का जो पिक्चर रहता है सेम टू सेम वैसा रहता है। फिर कैनल, कैनल का भी सेम टू सेम रिवर की तरह रहता है। बिल्डिंग एंड रिलेटेड फीचर्स, अब हम लोग बात करते हैं बिल्डिंग से रिलेटेड कि उसका क्या-क्या सिंबल्स रहता है। बिल्डिंग का तो बिल्डिंग ही रहता है, है ना, बना हुआ बहुत बड़ा सा बिल्डिंग। फिर स्कूल, टेम्पल, चर्च, ये सब का भी पिक्चर बना हुआ रहता है, है ना, ये सब का भी पिक्चर बना हुआ रहता है। एयरपोर्ट का भी उसमें प्लेन बना हुआ रहता है। एयरपोर्ट का क्या रहता है? प्लेन बना हुआ रहता है, ठीक है।
अब कुछ क्वेश्चंस हैं जिसका आप लोग को आंसर देना है, ठीक है। क्या करना है आप लोग को, इस, इस वीडियो को देखना है एंड इस जितने भी क्वेश्चन है इसका आंसर आप लोग कॉपी में नोट डाउन करना है एंड लर्न करना है, ठीक है। क्या करना है, जितने भी क्वेश्चन है उसका आंसर को आप लोग को कॉपी में लिखना है और इसको लर्न करना है, ठीक है। Thank you, see you again.